Hello everyone, welcome back to Parcham. I am Pooja. यहाँ हमने आप लोगों के लिए एक सीरीज़ स्टार्ट की थी Governor General of India, ठीक है। तो उसी सीरीज़ में जो हमारे नेक्स्ट governor हैं वो है डलहौजी। डलहौजी का जो टेन्योर था वो 1848 से 1856, 1848 से 1856 के बीच का था। तो इन्होंने अपने समय में क्या-क्या रिफॉर्म की हमारे देश में, क्या-क्या चेंजेस लेकर आए, कौन से एक्ट को पास किए, वो सारी चीज़ों को हमको देखना है। क्योंकि डलहौजी का जो टेन्योर है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, उसे हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इन्हें हम दूसरे शब्दों में मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया भी कहते हैं। मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया भी इन्हें कहा जाता है। और इनकी जो पॉलिसी थी, भले ही मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया कहलाते, कई सारे हमारे देश में रिफॉर्म किए, पर ऐसा नहीं था कि वो भारत के लोगों से अचानक बहुत प्रेम करने लगे थे, बहुत प्यार हो गया था भारत के लोगों से, इसलिए भारत में रिफॉर्म कर रहे थे। इन्होंने जो भी चीज़ें शुरू की हैं मैक्सिमम उन्होंने अपने बेनिफिट के लिए ही शुरू की हैं। और इनकी जो पॉलिसी थी वो एक मेन रीज़न था 1857 के रिवॉल्ट का। 1857 की क्रांति की जो घटनाएँ हुई हैं, एकदम से कोई इतना बड़ा रिवॉल्ट नहीं हो जाता, इसके पीछे लंबा बैकग्राउंड होता है। तो वो लंबा बैकग्राउंड मैक्सिमम क्या है, यहाँ पर डलहौजी के जो रिफॉर्म्स थे, डलहौजी ने जो नीतियाँ बनाई थी, वही रीज़न थे 1857 के रिवॉल्ट के। तो उन चीज़ों को भी हम यहाँ पे शॉर्ट में समझेंगे, क्योंकि 1857 की क्रांति हमें यहाँ डिस्कस नहीं करनी, हमें केवल और केवल यहाँ पे डलहौजी के रिफॉर्म्स के ऊपर डिस्कशन करना है। अब कुछ बच्चे यहाँ पे कमेंट करते हैं लॉर्ड डलहौजी या governor के सामने लॉर्ड क्यों लगा है, तो ये हमारी बुक्स में लिखा हुआ है, इसलिए हम बुक्स की चीज़ों को यहाँ पर you know follow करते हैं, क्योंकि हमारी, हमारी बुक्स में, हमारी हिस्ट्री में सारी बातें मेंशन है। ये सारे वो व्यक्ति रहे हैं जिन्होंने काफ़ी लंबे समय तक भारत में एडमिनिस्ट्रेशन करने का काम, प्रशासन करने का काम किया है। बाकी ऐसे पर्सनली कोई दिल से इज्जत नहीं है, इसलिए इसको अदरवाइज मत लो, ये बुक में लिखा है क्योंकि हम एक स्टूडेंट हैं, हमको एक स्टूडेंट की तरह सीखना है और जानना है, चीज़ों को पढ़ना है, एनालिसिस करना और हमें एग्ज़ाम देना है, राइट। यहाँ पर कोई डिबेट या कंपटीशन नहीं है कि लॉर्ड क्यों है या लॉर्ड क्यों नहीं है। तो यहाँ पर सिंपल शब्दों में समझिए, हमारी जो बुक्स है उसमें बातें मेंशन है और क-, कुछ समय के लिए ही सही ये हमारे देश के एडमिनिस्ट्रेटर रहे हैं, इसलिए इनके सामने लॉर्ड मेंशन है। चलिए हम बात करेंगे डलहौजी के रिफॉर्म के बारे में। इसके पहले मैंने आप लोगों को कई सारे, अ, जो हमारे गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल और Governor General of India रहे हैं उनको मैंने डिस्कस किया है। सबसे पहले मैंने आपको वॉरेन हेस्टिंग, फिर आपका यहाँ पे लॉर्ड कॉर्नवालिस को डिस्कस किया था, फिर लॉर्ड वेलेजली को डिस्कस किया था, <coughs> लॉर्ड मिंटोवन, लॉर्ड हेस्टिंग हमने डिस्कस किए थे, एमहर्स्ट को डिस्कस किया था, विलियम बेंटिक हो गए हैं, ऑकलैंड हो गए हैं और हार्डिंग वन हो गए हैं। यहाँ तक की सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली थी, ठीक है। इतनी चीज़ें यहाँ तक का सारा डिस्कशन हो चुका था। और हमने हार्डिंग के समय यहाँ पे फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर के ऊपर चर्चा की थी और पूरा बैकग्राउंड बताया था किस तरीके से पह-, पहला नंबर का एंग्लो सिख वॉर हुआ था। और ट्रिटी ऑफ लाहौर और ट्रिटी ऑफ भैरोबल के बारे में भी मैंने आपको डिस्कशन किया था। ट्रिटी ऑफ अमृतसर जो 1846 में हुई थी, राजा आपका यहाँ पे जो गुलाब सिंह थे, आपके डोगर राजा थे जो, उनके बीच में, ब्रिटिशर्स के बीच में, वो भी मैंने आपको बताया था। तो ये सारी चीज़ें हुई थी। अब यहाँ पर लॉर्ड हार्डिंग वन जब इन्होंने फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर लड़ा था तो यहाँ पे सिख जो थे वो हार गए थे और ब्रिटिशर्स जीत गए थे। उसी के बाद तो ये संधि हुई थी। बट उस समय जो है पंजाब के इतने बड़े रीजन को जो है वो एनेक्स नहीं किया गया था, ब्रिटिश इंडिया में नहीं मिलाया गया था। बाद में जाके आप देखेंगे यहाँ पे सेकंड नंबर का एंग्लो सिख वॉर होता है और इस सेकंड नंबर के एंग्लो सिख वॉर के समय ही जो है पंजाब के रीजन को एनेक्स कर लिया जाता है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, अ, के अंदर इसको समाहित कर लिया जाता है। तो वो सारी घटनाओं का हमें यहाँ पर एक एक करके देखना है, ठीक है ना। तो स्टार्ट कर लेते हैं हम लॉर्ड डलहौजी के बारे में। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, मैं कॉपी पेन लेकर बैठी और इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स, इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स कैसे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की टेलीग्रा-, टेलीग्राफ की स-, श-, श-, जो सुविधाएँ थी, टेलीग्राम की जो सु-, सुविधाएँ थी वो कब शुरू हुई, किसके बीच में शुरू हुई, ठीक है ना। अ, आपका जो वुड डिस्पैच एक्ट था उसके बारे में जो इम्पोर्टेंट बातें हैं वो आप नोट डाउन करते जाइए, अदरवाइज इसकी PDF तो हमारी वेबसाइट पे मिलेगी, आप PDF भी ले सकते हैं। तो एक बार ये क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है कि डलहौजी का एक्चुअल नेम क्या था। तो डलहौजी का जो रियल नेम था वो था James Andrew Ramsay. James Andrew Ramsay Lord Dalhousie का एक्चुअल नेम था। स्कॉटलैंड में इनका जन्म हुआ था और काफ़ी अमीर परिवार से, काफ़ी रिच फैमिली से बिलोंग करते थे और महज 36 इयर्स के ही थे, 36-37 इयर्स के ही होंगे जब ये Governor General of India बनते हैं। तो इनका भारत में जो समय होता है वो 1848 से 1856 के बीच में होता है, 1848 से 1856। 1856 में ये वापस लंदन चले जाते हैं, वापस लंदन चले जाते हैं और उसके बाद ही हमारे देश में 1857 का रिवॉल्ट होता है। अब इनके समय पे जो मेजर इवेंट हुए, पहले इनको हम शॉर्ट में देखते हैं, फिर मैं आपको सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करूंगी। तो जो मैं सेकंड नंबर के एंग्लो सिख वॉर के बारे में बात कर रही थी, तो सेकंड एंग्लो सिख वॉर लड़ा गया था इनके समय पे, जिस पे अंग्रेज़ों ने पूरी तरीके से पूरे सिख एम्पायर को, पंजाब के रीजन को एनेक्स कर लिया था और इसको समाहित कर लिया था ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन में। और ये सारी घटना डलहौजी के समय की है। सेकेंड, अब इनकी पॉलिसी थी, ये जो इनका जो नेचर था वो आ, क्या करना था, ब्रिटिश एम्पायर को एक्सपांड करना था। ब्रिटिश एम्पायर को एक्सपांड करना था, एक्सपांड करने का मतलब है बढ़ाना था। तो बढ़ाने के लिए आपको दूसरे राज्यों को एनेक्स करना पड़ेगा, दूसरे राज्यों पे कब्जा करना पड़ेगा। तो इन्होंने doctrine of lapse, doctrine of lapse को इंट्रोड्यूस किया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कौन लेकर आए थे? इसको हड़प नीति भी कहते हैं, इसको हम हड़प नीति के नाम से भी जानते हैं। इसे हम व्यपगत का सिद्धांत, व्यपगत का सिद्धांत या हड़प नीति, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, ऐसे कई सारे नामों से इसको जानते हैं। तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स इंट्रोड्यूस किसने किया था? डलहौजी ने। ठीक है, डलहौजी ने अपने समय पे पहली रेलवे लाइन की शुरुआत या पहली पैसेंजर रेलवे लाइन की शुरुआत हमारे देश में कराई थी, जो कि बॉम्बे से थाने के बीच में थी और लगभग इसने 34 किलोमीटर के डिस्टेंस को यहाँ पर कवर किया था बॉम्बे से थाने के बीच में। इसका ये मतलब नहीं हो गया कि ये बहुत ज़्यादा भारत के हित में सोचते थे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इन्होंने रेलवे लाइन अपने मकसद के लिए इंट्रोड्यूस की थी, क्योंकि ये लोग भारत में व्यापार करते थे, गुड्स को ले जाने के लिए एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए, ट्रूप्स को, आर्मी को एक जगह से दूसरे जगह डिप्लॉय करने के लिए आपको रेलवे लाइन्स की ज़रूरत थी। इसलिए यहाँ पे बॉम्बे से थाने के बीच में जो है वो रेलवे लाइन को इंट्रोड्यूस किया गया था। भारत में ये पहली थी। अगर हम पूरे वर्ल्ड में देखते हैं तो वर्ल्ड में पहली जो आपकी रेलवे लाइन्स थी वो ब्रिटेन में 1825 में इंट्रोड्यूस की गई थी। ठीक है, चलिए अगली बात, इन्होंने, इन्होंने कैलकाटा से आगरा के बीच में जो है टेलीग्राफ सर्विसेज की शुरुआत की थी। टेलीग्राफ सर्विसेज का बहुत ज़्यादा फ़ायदा इनको 1857 के रिवॉल्ट में मिला था। इन्होंने पूरे इलेक्ट्रॉनिक वायर्स बिछा के रखे हुए थे जिसके ज़रिए टेलीग्राम किया जाता था और बहुत कम समय में जो है इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाई दी जाती थी। तो इससे क्या होता था, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है उसको, अ, क्या कहते हैं कि ख़त्म करने में, उसको एक तरीके से डिस्ट्रॉय करने में इस टेलीग्राफ ने बहुत मदद की है। इसके अलावा पहले क्या होता था, हमारे देश में जो भी ब्रिजेस बन रहे हैं या रोड्स बन रही हैं, तो ये सिर्फ सेना के लोग थे, जो मिलिट्री थी वो मिलिट्री ही ये काम किया करती थी। और मिलिट्री ऐसा तो है नहीं किसी भी गांव में जाके रोड बनाने लगेगी, वो तो जिस एरिया को फ्रिक्वेंट यूज़ कर रही है, किसी नदी को बार बार उन्हें क्रॉस करना पड़ा तो उस एरिया में ब्रिज बना दिया या कहीं रोड बना दी, तो रोड का काम, ब्रिज बनाने का काम, ये सभी सेना करती थी, मिलिट्री करती थी, जिससे मिलिट्री पे बर्डन भी बहुत ज़्यादा था। इसलिए यहाँ पे डलहौजी ने एक नया डिपार्टमेंट इंट्रोड्यूस किया जो आज भी एग्जिस्ट करता है, जिसका नाम है पी डब्ल्यू डी डिपार्टमेंट। आप लोगों ने डेफिनेटली पी डब्ल्यू डी डिपार्टमेंट के बारे में सुना होगा, सार्वजनिक पब्लिक विभाग है ना, सार्वजनिक पब्लिक विभाग है ये। तो पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट की शुरुआत की। इसके अलावा इन्होंने विडो रीमैरिज एक्ट पास किया था 1856 में, मतलब जो विधवा स्त्री हैं वो वापस से शादी कर सकती हैं। विडो रीमैरिज एक्ट 1856 में इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था, जिसके कारण जो हिंदू जनता थी, हिंदू जो लोग थे, वो काफ़ी नाराज़ हुए कि हमारे जो कस्टम्स हैं आप उनको किस तरीके से चेंज कर रहे हैं। और ये भी एक कारण बनता है बाद में जाके 1857।
के रिवॉल्ट का, कि 1856 में इन्होंने विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को पास किया था। ठीक है, तो इन सारे कामों को करने के अलावा इन्होंने जो फीमेल इन्फेंटिसाइड है, मतलब जो जन्म होते ही लड़कियों की हत्या कर दी जाती थी ना, लड़कियों को मार दिया जाता था, तो उस पर प्रतिबंध लगाने का काम भी डलहौजी ने किया है। प्रोविज़न ऑन फीमेल इन्फेंटिसाइड, इन्होंने ये शुरुआत की। इसके अलावा इन्होंने हर एक वो जो हमारा प्रोविंस है, हर एक प्रांत जो है वहाँ पर एजुकेशन डिपार्टमेंट की शुरुआत की। हर एक जगह एजुकेशन डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट की शुरुआत की। और आप सभी को पता है कि एजुकेशन के सेक्टर में इन्होंने बहुत काम किया, वीमेन एजुकेशन को भी बहुत इन्होंने सपोर्ट किया। तो यहाँ पर एजुकेशन डिपार्टमेंट की हर एक प्रोविंस में शुरुआत करने का काम किसने किया था? डलहौजी ने किया था। और इन्होंने, इन्होंने कहा था कि जो प्राइमरी एजुकेशन होती है, हमारी हाई स्कूल तक की एजुकेशन होती है, वो हमारी मदर टंग या लोकल लैंग्वेज में ही दी जाए और हायर एजुकेशन जो हो वो इंग्लिश लैंग्वेज में दी जाए। तो इस तरीके से इन्होंने एजुकेशन के सेक्टर में भी काफ़ी काम किया। तो उनके समय की कुछ मेजर वर्क है जो हमने शॉर्ट में यहाँ पर देखे हैं। अब एक एक करके हम चीज़ों को यहाँ पे समझते हैं। अब जैसे कि मैंने डलहौजी के नाम पे आपको हिमाचल प्रदेश में एक स्टेशन भी मिलेगा, मतलब हाईलैंड स्टेशन या हिल स्टेशन आप बोल सकते हो, डलहौजी के नाम पे मिलेगा। एक्चुअली हुआ क्या था आप सभी को पता है, लोगों की जो मेन प्रेसिडेंसी थी वो बंगाल प्रेसिडेंसी थी, है ना, बंगाल प्रेसिडेंसी थी। तो मिलिट्री वगैरह या जो सेना थी वो सेना कहाँ रखी जाती थी? बॉम्बे प्रेसिडें सॉरी बंगाल प्रेसिडेंसी में रखा जाती थी और यहीं पे इनका सेना का आर्मी का हेडक्वार्टर था। लेकिन आपने देखा धीरे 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 इनका एरिया एक्सपांड हो रहा था, इनका एरिया बढ़ रहा था। इन्होंने सिंध के रीजन को भी एनेक्स कर लिया था, सिंध के अलावा पंजाब के बहुत बड़े रीजन को ये लोग एनेक्स कर लिए थे, है ना। इतना बड़ा रीजन हो गया था इनका कि इनकी बाउंड्री अब जो है वो अफगानिस्तान की बाउंड्री के साथ शेयर होने लगी थी, टच होने लगी थी। और आपको तो पता है कि अफगानिस्तान के साथ इनके संबंध ज़्यादा अच्छे नहीं थे। और यहाँ पे इतिहास भी गवाह है कि जनरली भारत में जो अटैक होते हैं वो यहाँ पे समुद्र के रास्ते नहीं होते। जनरली भारत में जो अटैक होते हैं वो यहीं से, पश्चिम से जो लैंड का एरिया है यहीं से भारत में अटैक जनरली होते हैं। इतिहास में भी हमेशा यही हुआ है, है ना। तो यहाँ पर अफगानिस्तान है और फिर यहाँ पे रशिया की पावर भी इंक्रीज़ होते जा रही है। तो इन्होंने सोचा कि हम अपनी आर्मी को अब ईस्ट से वेस्ट की तरफ शिफ्ट करेंगे। ईस्ट से हम क्या करेंगे, अपनी आर्मी को वेस्ट की तरफ शिफ्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा ज़रूरत है आर्मी को डिप्लॉय करने की, इस एरिया को प्रोटेक्ट करने की। इसलिए इन्होंने जो इनका बंगाल में आर्मी का हेडक्वार्टर था इसको शिफ्ट करके शिमला कर दिया। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे डलहौजी के समय आर्मी का आर्मी का नया हेडक्वार्टर जो है वो शिमला में शिफ्ट हो गया था, ठीक है। इसके अलावा इनके जो तोप खाने थे जहाँ पे तोप वगैरह रखी जाती थी ना, उसको भी बंगाल से शिफ्ट करके कहाँ कर दिया था, मेरठ में कर दिया था। तो ये दो बातें भी आपको याद रखनी है। डलहौजी के समय की घटना है कि आर्मी हेडक्वार्टर को शिमला और तोप खाने को जो है वो मेरठ शिफ्ट करने का काम किया गया था, क्योंकि अब हमें वेस्ट की तरफ, हमको पश्चिम दिशा की तरफ आने वाले खतरे को महसूस करना था और उनसे हमें फाइट करनी थी। तो ये सारी घटनाएँ भी इनके समय हुई थी।
इसके अलावा एक और रिफॉर्म इन्होंने हमारे देश में किया जिसका नाम था सिविल सेवाओं को ओपन कर दिया। पहले क्या होता था, कोई बड़े अधिकारी की नियुक्ति होनी है तो जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर या ब्रिटिश पार्लियामेंट डिसाइड करते थे कि इस व्यक्ति को ये अपॉइंट कर दो, उस व्यक्ति को वो अपॉइंट कर दो, ऐसी ओपन सिविल सर्विसेज नहीं होती थी। तो यहाँ पर ओपन सिविल सर्विसेज एग्जाम की शुरुआत, ओपन सिविल सर्विसेज एग्जाम की शुरुआत डलहौजी ने ही करवाई थी। भले ही ये एग्जाम अभी भी लंदन में ही होते थे, बट इस ओपन करनी थी ये एग्जाम्स, ठीक है। तो ये भी इनके समय पे ही किया गया था। इतनी चीज़ें क्लियर हुई। 1860 में आप देखेंगे <clears throat> 1856 में क्या होता है, ये वापस लंदन चला जाता है, ये वापस लंदन चला जाता है और 1860 में 1860 में इसकी मृत्यु हो जाती है, जब ये केवल और केवल 48 साल का ही होता है। तो ये डलहौजी की छोटी सी कहानी थी। अब एक एक करके हम इस कहानी को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे सेकेंड एंग्लो सिख वॉर के ऊपर। अब देखिए, वो बड़ा सिंपल सा था डलहौजी का। <clears throat> डलहौजी को केवल एक ही काम था कि वो एक्सपांड करे ब्रिटिश एम्पायर को। वो ब्रिटिश एम्पायर को क्या करना चाहता था, बढ़ाना चाहता था, एक्सपांड करना चाहता था। अब एक्सपांड करने के उसके पास दो तरीके थे। क्या दो तरीके थे? या तो आप युद्ध कर लो या तो आप वॉर कर लो, ठीक है। या तो आप पीसफुली, पीस से, शांति से, अपनी कूटनीति से, अपनी ट्रिटी, अपनी ट्रिटी से या अपनी पॉलिसी से उस एरिया को वो एक्वायर कर लेता था। ये दो चीज़ें यहाँ पर हो रही थी, ये दो चीज़ें यहाँ पर हो रही थी, ठीक है। और फिर तीसरी बात इसने इंट्रोड्यूस कर दी थी हड़प नीति या फिर आपका डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। तो इन तीन तरीकों से यहाँ पर डलहौजी जो है वो भारत में अपने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो एरिया है उसको एक्सपांड कर रहा था। पहले हम युद्ध से कौन-कौन से टेरिटरी को इसने एनेक्स किया, युद्ध के जरिए कौन-कौन से एम्पायर को अपने ब्रिटिश एम्पायर में मिलाया, पहले हम वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर युद्ध के जरिए इसने पंजाब को एनेक्स किया था, पंजाब के एरिया को अपने में मिला लिया था। पंजाब के अलावा जो आपका लोअर वर्मा का एरिया है, लोअर वर्मा या आज का समय का जो हमारा म्यांमार है, है ना, तो यहाँ पर लोअर वर्मा के एरिया को इसने अपने एरिया में मिलाने का काम किया था युद्ध के जरिए, ठीक है, पंजाब को और लोअर वर्मा को। मतलब आप यहाँ से इस बात को समझ सकते हैं कि डलहौजी के समय पे दो बैटल हो रही हैं, एक सेकेंड एंग्लो सिख वॉर हो रही है और एक सेकेंड एंग्लो वर्मीज वॉर हो रही है, ठीक है। इन दोनों वॉर पे हम शॉर्ट में डिस्कशन करेंगे। फिर अपनी पॉलिसी से या पीसफुली इसने सिक्किम के, सिक्किम पे भी अपना एक कंट्रोल बनाया था। इसके एरिया को हालांकि एनेक्स नहीं किया था, लेकिन हाँ कुछ एरिया को कब्जा में लिया था, बाकी कंट्रोल सिक्किम के रीजन पे इसने अपनी पॉलिसी से बनाया था। इसके अलावा बरार, बरार का जो रीज़न था वो निज़ाम के अंडर में था, लेकिन निज़ाम ने यहाँ पे सब्सिडी अलायंस जो थी, सहायक संधि, उसको साइन किया था। तो सहायक संधि में क्या चीज़ें थी कि हम आपकी टेरिटरी में अपनी आर्मी को रखेंगे और आर्मी का जितना एक्सपेंस होगा, जितना आर्मी का खर्चा होगा वो आपको उठाना पड़ेगा। यही तो वेलेजली की सहायक संधि थी। और सहायक संधि किसने ज्वाइन की थी? हैदराबाद के निज़ाम ने ज्वाइन की थी। तो हैदराबाद के निज़ाम को लगभग 3 लाख रुपए जो है वो ब्रिटिशर्स को चुकाने थे।
और निज़ाम के पास पैसे नहीं थे, तो निज़ाम से इसने बोला कि एक काम करो, आपके पास पैसे नहीं है, कोई गल नहीं है, आप एक काम करो, जो बरार का रीज़न उस समय निज़ाम के अंडर में था, आप ये रीज़न हमको दे दो। और ये जो रीज़न है ये खेती के लिए बहुत उपजाऊ है, यहाँ का प्रोडक्शन फर्टाइल लैंड है, कल्टीवेशन बहुत अच्छा होता, तो टैक्सेशन अच्छा कलेक्ट होता। तो इसलिए यहाँ पे इसने कूटनीति से अपनी पॉलिसी से बरार को भी एनेक्स आया, ब्रिटिश एम्पायर में मिला लिया। तो सिक्किम देख लिया हमने और बरार देख लिया, क्लियर। सिक्किम देखा, बरार देखा, और इसने अपनी एक और पॉलिसी से अवध, अवध के रीजन को भी एनेक्स कर रहा था, ठीक है। अवध का रीजन याद रखेंगे, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स से एनेक्स नहीं किया था। अवध का जो रीजन है वो हड़प की नीति से नहीं कब्जाया हुआ था। अवध का जो रीजन है वो इसने अपनी पॉलिसीज बनाकर ही टेक ओवर किया था। तो देखिए युद्ध के जरिए इसने पंजाब को और लोअर बर्मा को एनेक्स किया। पीसफुली अपनी पॉलिसी या ट्रिटी से जो है वो बरार का रीजन, अवध का रीजन और सिक्किम के कुछ एरिया को कब्जाया। फिर जब हड़प की नीति लाया या फिर ये जब अपना, अपना डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लाया तो इससे इसने काफ़ी सारे एरिया को कब्जा किया। वो कौन-कौन से एरिया थे तो वो एरिया मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले इसने सतारा, सबसे पहले इसने सतारा को कब्जा किया, ठीक है। सतारा, सतारा के बाद आपको जैतपुर मिलेगा, जैतपुर के बाद आपको संभलपुर मिलेगा, ठीक है ना। जैतपुर के बाद क्या मिला आपको, संभलपुर मिला। संभलपुर के बाद आप झांसी देखेंगे, झांसी के अलावा आपको यहाँ पे नागपुर मिलेगा, नागपुर के अलावा आपको उदयपुर मिलेगा। क्लियर। ये कुछ एरिया बिल्कुल आपको भूलना नहीं है जिसने, जिसके जरिए हड़प की नीति के जरिए इन एरिया को भी एनेक्स करने का काम किया था। सतारा, जैतपुर, संभलपुर, झांसी, नागपुर, उदयपुर। तो आप देख रहे हैं कि सबसे अधिक एक्सपांशन आप देख पाएंगे ब्रिटिश एम्पायर का डलहौजी के समय हो रहा है। ये सारे रीजन डलहौजी के समय किसी न किसी तरह ब्रिटिश एम्पायर के हिस्से आ रहे हैं। इतनी चीज़ें क्लियर हुई तो पहले युद्ध देख लेते हैं हम और फिर हम डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को समझेंगे। तो सेकेंड एंग्लो सिख वॉर के ऊपर हम थोड़ी सी चर्चा करते हैं। <coughs> अच्छा, आप लोगों को फर्स्ट जो एंग्लो सिख वॉर हुआ था उसकी कहानी पता थी। फर्स्ट एंग्लो सिख वॉर में सिख जो थे वो हार गए थे। फिर उन लोगों के बीच में लाहौर की संधि और भैरवबल की संधि हुई थी, ये हमने डिस्कशन किया था, जिसके अंतर्गत जो महाराजा मतलब दिलीप सिंह थे उनको सिख एम्पायर का राजा बना लिया था, रानी जिंदल को उनका रीजेंट बनाया था और फिर उसके बाद जो लाल सिंह थे उनको वजीर बनाया था। ये लाहौर की संधि में हुआ था। लेकिन वापस से जब रिवेल हो गया, वापस से जब विद्रोह हो गया तो क्या किया गया, वापस से जब विद्रोह हो गया तो राजा रणजीत, सॉरी राजा दिलीप सिंह को तो राजा रहने दिया, लाल सिंह को वजीर भी रहने दिया, लेकिन रानी जिंदल को बनारस भेज दिया था। और रानी जिंदल की जगह एक यहाँ पर एक कमेटी, आठ सरदारों का एक ग्रुप बनाया था जो कि अगले रीजेंट की तरह काम करेंगे। और यहाँ पे एक रीजेंट को भी रखा गया था, एक रेसिडेंट को भी रखा गया था, हेनरी लॉरेंस। ये सारी बातें मैंने आपको पहले बताई थी। हेनरी लॉरेंस तक की कहानी आपको पता है। तो हेनरी लॉरेंस को जो है वो लाहौर के दरबार में अपॉइंट किया गया था।
लेकिन सम डिसीज़ के कारण इसको फिर वापस जाना पड़ा और इंग्लैंड चले गए। हेनरी लॉरेंस की तबीयत ख़राब हो गई, इनको कुछ बीमारियां हो गई, जिसके बाद ये वापस इंग्लैंड चले गए। हेनरी लॉरेंस के बाद sir Frederick Currie, sir Frederick Curie's को जो है वो लाहौर दरबार में अपॉइंट किया गया, ठीक है ना। अब ये जो व्यक्ति थे ये थोड़े से अलग टाइप के व्यक्ति थे। इन्होंने क्या किया, जो मुल्तान के governor थे दीवान मूलराज, उनको कहा कि आप अपने एरिया के टैक्सेशन ज़्यादा पे करो, आपका जो एरिया है उसके एरिया का आप टैक्सेशन हमको ज़्यादा तो ज़्यादा टैक्स भरो। और यहाँ पर जो दीवान थे, दीवान मूलराज, उन्होंने डिनाई कर दिया कि नहीं, हम एक्स्ट्रा यहाँ पर टैक्स नहीं देंगे। और जनता भी थोड़ी सी भड़क गई, जनता भी वहाँ पे थोड़ी सी क्या हो गई, भड़क गई। जब भड़क गई तो उन्होंने विद्रोह कर दिया, विद्रोह कर दिया। विद्रोह करने के बाद जब यहाँ पे फ्रेडरिक क्यूरी ने दो ब्रिटिश अधिकारियों को वहाँ पे भेजा तो वहाँ की जनता इतनी गरमाई हुई थी, इतने क्रोध में थी कि उन्होंने उन ब्रिटिश अधिकारियों को ही मार दिया। जिसके बाद ये डलहौजी तक ये पूरा मामला पहुँचा तो डलहौजी ने कहा ऐसे कैसे विद्रोह कर रहे हैं, इस विद्रोह को तो दबाएंगे और पंजाब का पूरा एरिया हम अपने कंट्रोल में ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पे डलहौजी ने अपनी आर्मी को यहाँ पे भेजा, स्मॉल आर्मी को भेजा और उसके बाद कई सारी लड़ाइयाँ हुई, है ना। रामनगर की लड़ाई हुई, रामनगर के अलावा गुजरात की लड़ाई हुई। अब ये गुजरात वो गुजरात नहीं है जहाँ से गांधी जी या मोदी जी बिलोंग करते हैं, ये गुजरात पाकिस्तान वाला गुजरात है, है ना। तो इस तरीके से कई सारी लड़ाइयाँ हुई और उसके बाद फाइनली जो आपकी सिख आर्मी थी वो पूरी तरीके से हार गई, इन्होंने सरेंडर कर दिया। और जब इन्होंने सरेंडर कर दिया तो उसके बाद जो पंजाब का एरिया था, पंजाब के एरिया को एनेक्स करने का काम, पंजाब के एरिया को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में मिलाने का काम डलहौजी ने किया था। और ये घटना अठारह सौ उनचास की बताई जाती है, 1849 की बताई जाती है। अब देखिए, क्योंकि हम यहाँ पे रिफॉर्म डिस्कस कर रहे हैं डलहौजी के, तो मुझे नहीं लगता कि मैं इस पूरी कहानी को और डिटेल में फ़िलहाल बताऊं। अगर आपको डिटेल देखना है तो मॉडर्न हिस्ट्री का हमने वीडियो बनाया हुआ है, उसकी प्लेलिस्ट है, आप वहां जाके देखेंगे। इतनी चीज़ें क्लियर है। तो इस तरीके से यहाँ पर पंजाब का रीज़न तो आ गया। अब बात करते हैं सेकेंड एंग्लो बर्मीज वॉर के ऊपर। ये घटना 1852-53 की बताई जाती है, 1852-53। अब देखिएगा हुआ क्या था। यहाँ पे आपका फर्स्ट एंग्लो बर्मीज वॉर हुई थी और ट्रिटी ऑफ ट्रिटी ऑफ यांडाबू चल रही थी, है ना। यांडाबू की संधि यहाँ पे हुई थी और लगभग यहाँ पे कई सालों तक, कई सालों तक, 20 सालों तक ये संधि काम कर रही थी। कभी भी कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं हुआ, कभी भी कोई डिस्प्यूट नहीं हुआ, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आ रही थी। और वर्मा के रीजन में आसानी से इंग्लिश मर्चेंट जाते थे, जो आपके अंग्रेजी व्यापारी थे वहाँ जाते थे, कारोबार करते थे, व्यापार करते थे, कोई दिक्कत नहीं आ रही थी। यहाँ तक तो सही चीज़ें चल रही थी। लेकिन 1851 में एक, एक मर्चेंट ने कंप्लेंट करी डलहौजी को, एक मर्चेंट ने कंप्लेंट करी कि जो वहाँ पे वर्मा के ऑफिसर्स हैं, वर्मीज जो ऑफिसर्स हैं, वो हमको टैक्स रेट बढ़ा रहे हैं और हमको थोड़ा सा परेशान कर रहे हैं। ऐसी कंप्लेंट यहाँ पर एक मर्चेंट ने कर दी डलहौजी को। तो यहाँ पर लॉर्ड डलहौजी नाराज़ हो गया और वो तो वजह ढूंढ ही रहा था कि हमको कहीं से कोई वजह मिले, क्योंकि कोई युद्ध का रीज़न समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि वो लोग तो सारे यांडूप की कंडीशंस को फॉलो कर रहे थे, कोई भी संधि को ब्रीच नहीं कर रहे थे, कोई प्रॉब्लम हो नहीं रही थी, तो हम कैसे किसी पे अटैक कर दें, कैसे किसी के खिलाफ युद्ध छोड़ दें, छेड़ दें। तो यहाँ पर वैसे भी डलहौजी को कोई रीज़न नहीं मिल रहा था। जैसे ही यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी के पास फरियाद आती है, एक मर्चेंट कहता है कि रंगून में बैठे हुए कुछ अधिकारी हम, हमारे ऊपर सही तरीके से ध्यान नहीं दे रहे हैं और हमसे एक्स्ट्रा टैक्सेस मांग रहे हैं, पे एक्स्ट्रा करने के लिए कह रहे हैं और हमको व्यापार करने में थोड़ी सी उलझनें आ रही हैं। तो इतना सुनते से ही डलहौजी ने पूरी अपनी आर्मी को तैयार किया और कहा कि जाओ वर्मा के रीजन पे चले जाओ, जाओ वर्मा के रीजन पे चले जाओ। लेकिन वर्मा के रीजन में आर्मी पहुंचती उससे पहले ही यहाँ पे जो राजा थे वर्मीज राजा, उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है कि हम यहाँ पे जो मर्चेंट्स हैं उनको परेशान कर रहे हैं, हम ऐसा कुछ भी परेशान नहीं कर रहे हैं किसी को भी, और वो आसानी से यहाँ पे व्यापार कर सकते हैं, मतलब हमको कोई दिक्कत नहीं है। मतलब वो बेसिकली युद्ध को रोकना चाहते थे क्योंकि उनको पता था कि हमारी आर्मी इतनी स्ट्रांग नहीं कि ब्रिटिशर्स की आर्मी आए और हम बच जाएं। लेकिन डलहौजी ने तो अपनी आर्मी पहुंचा दी। अब आर्मी गई है वो तो लड़ने के मकसद से गई है, आर्मी गई है वो तो लड़ने के मकसद से गई है। तो यहाँ पे एक और नया बहाना दिया कि हमारी आर्मी आई और आपने सही तरीके से सम्मान नहीं किया। <laughs> तो बेसिकली कोई फालतू फिजूल सा रीज़न इन्होंने बना लिया और फिर एनेक्स कर लिया आपका वर्मा का कुछ रीज़न। ये घटना जो होती है वो 1852 की होती है, ठीक है, 1852 की घटना होती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ रीज़न मैं बताती हूँ। फेगू का रीज़न है एक, तो फेगू का रीज़न यहाँ पे एनेक्स कर लिया, जिसको हम लोअर, लोअर वर्मा के नाम से जानते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, लोअर वर्मा के नाम से जानते हैं। देख रहा है फेगू, ये फेगू का रीज़न है, ये फेगू का रीज़न है। इस रीज़न को यहाँ पर एक्वायर कर लिया, जिसमें रंगून भी शामिल है। इस रीज़न को एक्वायर कर लिया सेकंड आपका वर्मीज बैटल ने, क्योंकि ये जो आपको येलो कलर का दिख रहा है या ऑरेंज कलर का दिख रहा है, ये तो आपका फर्स्ट नंबर का वर्मीज बैटल हुआ था, तभी इसको एक्वायर कर लिया था। अभी जो सेकंड नंबर का वर्मी बैटल हुआ है तो इसमें इस फेगू रीजन को एनेक्स करने का काम जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने कर लिया, ठीक है। तो ये घटना भी यहाँ पर हुई है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के बारे में, हड़प की नीति के बारे में। अब यहाँ पर देखिएगा डलहौजी का सिंपल सा कॉन्सेप्ट था। डलहौजी ने पूरे के पूरे भारत को कह सकते हैं <coughs> कि तीन हिस्सों में बांटा था। तीन हिस्से कौन-कौन से हैं? एक तो आपके होते हैं इंडिपेंडेंट स्टेट, इंडिपेंडेंट स्टेट या आपका स्वतंत्र जो राज्य होते हैं, कौन से राज्य हो गए आपके? स्वतंत्र राज्य हो गए। स्वतंत्र राज्य का मतलब है कि ऐसे राज्य, ऐसे किंगडम या प्रिंसली स्टेट जिनका कोई इंटरेस्ट जो है मतलब ब्रिटिशर्स की तरफ रहा नहीं। ब्रिटिशर्स हाँ उनके एरिया में जाते हैं व्यापार करने के लिए, लेकिन कभी उन्होंने ब्रिटिशर्स से मदद नहीं मांगी और ब्रिटिशर्स से उनका कोई लेना देना नहीं है, कोई वास्ता नहीं है दूर दूर तक, और ब्रिटिशर्स की किसी पॉलिसी को भी वो नहीं मानते हैं। ना उन्होंने सब्सिडी अलायंस का हिस्सा बने, ना हमारी कभी मदद ली, ना हमारी सेना की कभी मदद ली। इस तरीके के जो स्वतंत्र राजा है जिनको कोई मतलब नहीं ब्रिटिशर्स से, वो क्या कर रहे हैं, वो अपने राज्य में खुश हैं, अपनी पॉलिसीज बना रहे हैं। ऐसे राज्य थे आपके इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंट स्टेट, जिनको हमने स्वतंत्र राज्य या फ्री स्टेट नाम दिया है। पहले तो ये थे।
ठीक है, दूसरे जो यहाँ पर स्टेट थे वो थे आपके डिपेंडेंट स्टेट। डिपेंडेंट स्टेट का मतलब क्या हो गया? डिपेंडेंट स्टेट का मतलब हो गया जो पूरी तरीके से ब्रिटिशर्स पे डिपेंडेंट हो, ब्रिटिशर्स पे निर्भर हो। जो राजा भी अभी गद्दी पे बैठा है वो ब्रिटिशर्स की मदद से ही बैठा है, है ना। अभी जो राजा बैठा है वो भी किसकी मदद से बैठा है? ब्रिटिशर्स की मदद से बैठा है, क्योंकि आपने बैटल में उनकी, उनसे सहायता मांगी, उन्होंने आपकी सहायता की, आपको राजा बनाया, और आप केवल एक नाम मात्र के राजा हो, आप केवल एक नाम मात्र के राजा हो। पूरे फॉरेन अफेयर्स हो गया, आर्मी की पूरा सब कुछ करने का काम कौन करता है? ब्रिटिशर्स करते हैं। ऐसे हैं आपके डिपेंडेंट स्टेट। ठीक है, तो निर्भर राज्य आपको समझ में आया, ऐसे राज्य जिसके राजा को भी बनाने का काम ब्रिटिशर्स ने किया है और वो एक कठपुतली राजा है, एक नाम मात्र के राजा है जो गद्दी पे बैठे हैं, पूरा का पूरा जो कार्यक्रम कर रहे हैं, पूरे एम्पायर को या पूरे स्टेट को संभालने का काम ब्रिटिशर्स कर रहे हैं। ब्रिटिशर्स की आर्मी वहाँ पर है, है ना। फॉरेन पॉलिसी अगर बनानी है तो ब्रिटिशर्स बना रहे हैं। ऐसे राज्य को हमने क्या कहा? डिपेंडेंट स्टेट कहा। तीसरे आते हैं आपके, तीसरे आते हैं आपके प्रोटेक्टोरेट, प्रोटेक्टोरेट स्टेट, मतलब जो प्रोटेक्शन में है, जो ब्रिटिशर्स के प्रोटेक्शन में है। ठीक है ना। ये लोग अपनी पॉलिसी बनाते हैं, ये लोग अपनी पॉलिसी बनाते हैं, अपने तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन संभालते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इन्होंने आर्मी जो रखी गई है वो किसकी रखी गई है? वो ब्रिटिशर्स की आर्मी इन्होंने रखी है और इन्होंने संधियां कर रखी ब्रिटिशर्स से, कोई हम, हम पे हमला करे तो आप हमें प्रोटेक्ट करोगे, कोई हम पे हमला करेगा तो आप हमको क्या करोगे? प्रोटेक्ट करोगे, संरक्षण दोगे। तो एक संरक्षित राज्य है। तो एक फ्री स्टेट होगा, एक डिपेंडेंट स्टेट होगा और एक आपके प्रोटेक्टोरेट स्टेट होगा। इस तरीके से पूरा का पूरा जो भारत था वो तीन राज्यों में इसने डिवाइड कर दिया। किसने? डलहौजी ने। तो डलहौजी ने क्या कहा कि जो इंडिपेंडेंट स्टेट से हमें उनको कोई मतलब नहीं, वो लोग क्या करते हैं क्या नहीं करते। हम जो पॉलिसी बना रहे हैं, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स बना रहे हैं, हड़प की नीति, हम हड़प की नीति इन दोनों के लिए बना रहे हैं, डिपेंडेंट स्टेट के लिए और आपके संरक्षित राज्यों के लिए, मतलब प्रोटेक्टोरेट स्टेट के लिए हम अपनी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स बना रहे हैं। अब इसमें होता क्या था, पहले क्या चलता था हमारे देश में कि कोई राजा है, है ना, कोई राजा, उसकी कोई संतान नहीं है, कोई पुत्र नहीं है, तो अगला उत्तराधिकारी कौन होगा, अगली, अगला व्यक्ति कौन होगा जो गद्दी पे बैठेगा। तो ऐसे इसमें क्या करते थे, राजा महाराजा जो हुआ करते थे वो किसी बेटे को गोद ले लिया करते थे, किसी गोद बेटे को क्या कर लेते थे, गोद ले लिया करते थे, और गोद लेने के बाद उस व्यक्ति को, उस बेटे को अगला राजा, अगला उत्तराधिकारी डिक्लेयर कर दिए, कर दिया करते थे। ये चीज़ें होती थी। तो यहाँ पे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स से यही चीज़ आई कि हम आपका जो नेचुरल, आपका जो संतान है, नेचुरल जो आपका बेटा है, हम उसको ही आप, आपका उत्तराधिकारी मानेंगे और आपका जो गोद लिया हुआ पुत्र है हम उसको उत्तराधिकारी नहीं मानेंगे। ये बात यहाँ पे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में कही गई थी।
तो Dalhousie implemented the doctrine of lapse whereby in the absence of natural heir the sovereignty of Indian state was to lapse to British and such ruler were not permitted to adopt a son to inherit their kingdom. तो यहाँ पर देखिए, अगर डिपेंडेंट स्टेट को तो बिल्कुल साफ तौर पे कहा गया था कि आप किसी भी बेटे को, अगर आपका खुद का बेटा नहीं है, अगर आपकी खुद की संतान नहीं है, तो आप किसी संतान को गोद नहीं ले सकते, गोद ले ही नहीं सकते, गोद ले ही नहीं सकते। राजा आजा बनाने की तो बात ही नहीं है, गोद नहीं लोगे, अगर आपने ले भी लिया तो उसको हम आपका उत्तराधिकारी नहीं मानेंगे, वो आपका उत्तराधिकारी नहीं है। आपका राजा मरने के बाद अगर उसका कुछ बेटा नहीं है, या अगर उसका नेचुरल आपका बेटा नहीं है, तो वो पूरा एम्पायर जो होगा वो ब्रिटिश टेरिटरी के अंदर आ जाएगा। डिपेंडेंट स्टेट के लिए तो ये रूल था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स है। अब यहाँ पे जो संरक्षित राज्य थे, जो प्रोटेक्टोरेट स्टेट थे, उनके लिए क्या रूल था? अगर आपका खुद की संतान नहीं है तो आप किसी बेटे को गोद ले सकते हो, आप गोद ले सकते हो, गोद लेने से मना ही नहीं, लेकिन गोद लेने से पहले, एडॉप्ट करने से पहले आपको हमारा कंसेंट जानना होगा, हमारी परमिशन लेनी होगी। तो यहाँ पर आप हमें लेटर भेजोगे, हम लेटर का रिप्लाई करेंगे, जब हमारी परमिशन, हमारा कंसेंट मिल जाएगा, उसी तरह से आप किसी बच्चे को एडॉप्ट यहाँ पर कर सकते हो, तभी आप किसी बच्चे को गोद ले सकते हो, एडॉप्ट कर सकते हो। ये बात यहाँ पर कही गई थी, किसके लिए? प्रोटेक्टेड स्टेट के लिए। ठीक है, इतनी चीज़ें। तो ये दो बातें यहाँ पे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में कही गई थी। तो यही बातें मैंने यहाँ पे मेंशन हुई हैं, ठीक है ना। तीन तरीके से यहाँ पे राज्यों को बांटने का काम यहाँ पर कर दिया गया था। थर्ड कैटेगरी का मतलब क्या है आपका, यहाँ पे देखेंगे, the second category mention above needed to take necessary permission for the company for adopting son to succeed to throne. तो ये कंडीशन जो रखी है वो एक प्रोटेक्टोरेट स्टेट के लिए रखी है, ये आपकी प्रोटेक्टोरेट स्टेट के लिए कंडीशन है यहाँ पे। और ये जो थर्ड कैटेगरी बताई है ये डिपेंडेंट स्टेट के लिए बताई है। डिपेंडेंट स्टेट को परमिशन ही नहीं है कि वो किसी बच्चे को एडॉप्ट कर सकें। तो यहाँ पे तीन तरीके से राज्य का बंटवारा कर दिया। ये हड़प की नीति थी, ये हड़प की नीति थी। तो सबसे बड़ी, सबसे पहले हड़प की नीति का जो शिकार हुआ, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि डलहौजी का जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स आया था, डलहौजी की जो हड़प की नीति आई थी, उसके अंतर्गत किस किंगडम को सबसे पहले एनेक्स किया गया था? तो आंसर हो जाएगा सतारा। किसे किया गया था? सतारा, ठीक है ना। और ये घटना 1848 की है। ये घटना किसकी है? 1848 की ये घटना है, 1858 की ये घटना है। अब ये बात आप सभी को पता है कि जब आपका थर्ड नंबर का एंग्लो मराठा वॉर होता है, तो थर्ड नंबर के एंग्लो मराठा वॉर में जो पेशवा का पद होता है वो ख़त्म कर दिया जाता है और पेशवा को कानपुर के निकट बिट्टूर में भेज दिया जाता है और पेशवा को कहा जाता है कि हम आपको वहाँ पे पेंशन देंगे। ये बात आपको सभी को पता है, पता है ना। उसके बाद आपको पता है जो पेशवा बाजीराव पेशवा सेकंड होते हैं, उनका खुद का कोई बेटा नहीं होता, तो वो नाना साहेब जिनका दत्तक पुत्र होता है, मतलब एडॉप्ट किया हुआ बेटा नाना साहेब होते हैं, तो नाना साहेब को पेंशन देना बंद कर देते हैं, नाना साहेब को पेंशन देना बंद कर देते हैं, मतलब हम आप हम तो मानते ही नहीं उत्तराधिकारी, मतलब जो गोद लिया हुआ बेटा है वो उत्तराधिकारी होगा, तो बिल्कुल मना कर देते हैं यहाँ पर, है ना। तो पेंशन देना नाना साहब को यहाँ पे बंद कर दिया जाता है। जो भी एक, जो भी एक रीज़न होता है 1857 के रिवॉल्ट में नाना साहब के कंट्रीब्यूशन का। नाना साहब को अगर पेंशन मिल रही होती तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग ही नहीं लेते। बड़े सिंपल में देखो, ऐसा नहीं है कि गलतियाँ हमारी तरफ से नहीं हुई हैं, गलतियाँ हमारी तरफ से भी हुई हैं, हमने भी अपनी सिचुएशन के हिसाब से ही फाइट की है और नहीं हमको ज़रूरत पड़ी, अगर हम खुश हैं, हमारी सारी कंडीशंस मानी जा रही हैं, तो हमने भी फाइट नहीं की। तो यहाँ भी वही बात है, अगर नाना साहब को पेंशन मिल रही होती तो हो सकता है वो 1857 के रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट करते ही नहीं। तो यहाँ पर जो था सतारा का रीज़न, सतारा के जो राजा थे राजा शाहजी, उनकी डेथ हो जाती है और डेथ होने के बाद उनका कोई नेचुरल बेटा तो होता नहीं है, उनका एक एडॉप्टेड किया हुआ बेटा होता है। तो उनकी डेथ के बाद जो डलहौजी होते हैं वो एडॉप्टेड बे-, बेटे को अगला राजा मानने से मना कर देते हैं, इनवैलिड डिक्लेयर कर देते हैं, इनवैलिड डिक्लेयर कर देते हैं, ठीक है। और उसके बाद ये ब्रिटिश एम्पायर सतारा को एनेक्स कर लेता है, सतारे के रीजन में कब्जा कर लेता है। सतारा 1848 में, सतारा के बाद आप संबलपुर का रीज़न देखेंगे, संबलपुर 1850 में, संबलपुर के बाद उदयपुर आप देख रहे हैं 1852, नागपुर 1853, झांसी 1854। इसके अलावा आप जैतपुर यहाँ पे लिखा नहीं है तो जैतपुर भी एक रीज़न था, है ना। ये सारे रीज़न को एनेक्स करने का काम डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स से किसने किया, डलहौजी ने किया, ठीक है ना। इतनी चीज़ें, नागपुर को एनेक्स किया, फिर आपका झांसी को एनेक्स किया, जैतपुर, भागत, भागत एक हिल स्टे-, हिल स्टेट है पंजाब के रीजन में, और इसको 1850 में एनेक्स करने का काम किया, और उदयपुर। तो ये आपको बस नाम याद रखने हैं, ना इनके राजा के नाम पूछेगा ना आपसे कुछ पूछेगा, है ना। तो ये आपको कुछ बातें याद रखनी है। अब बात करते हैं अवध का रीज़न। <laughs> तो यहाँ पर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत अवध के रीज़न नहीं आता था। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स मतलब डलहौजी ने जो हड़प की नीति बनाई थी उसकी कोई भी कंडीशन के अंदर अवध नहीं आता था, लेकिन अवध के रीज़न को तो उनको एनेक्स करना है। तो आपको कुछ नया यहाँ पे अब नया टेंट्रम, नया कुछ पॉलिसी बनानी पड़ेगी कि भाई हमको तो अब इस एरिया को कब्जा लेना है और ये लोग तो हमारे हड़प की नीति के अंदर आते ही नहीं है, अब क्या किया जाए, अब क्या किया जाए। तो आपको तो सभी को पता है कि अवध का जो रीज़न रहा है वो हमेशा बफर स्टेट रहा है। अवध के रीज़न की या अवध के जो नवाब थे उन्होंने हमेशा ब्रिटिशर्स का साथ दिया है, हमेशा ब्रिटिशर्स का सहयोग किया है, ये बात आप सभी को पता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे जो अवध के किंगडम के नवाब थे वो थे नवाब वाजिद अली शाह। कौन थे? नवाब वाजिद अली शाह। और इन पे चार्जेस लगाए डलहौजी ने कि आप अपने एडमिनिस्ट्रेशन को अच्छी तरीके से रन नहीं कर रहे हो, मिस गवर्नमेंट ये चार्जेस इन पे लगा दिए, मिस गवर्नमेंट के चार्जेस इन पे लगा दिए। हालाँकि आप सभी को पता है कि अवर, अवध का रीज़न जो था एक बफर स्टेट था, बफर स्टेट था, और यहाँ के जो नवाब थे वो केवल और केवल नाम मात्र के नवाब थे। पूरा एडमिनिस्ट्रेशन, आर्मी, फॉरेन अफेयर सब कुछ देखने का काम ब्रिटिशर्स ही कर रहे थे। लेकिन यहाँ पे नवाब वाजिद अली शाह पे यहाँ पे डलहौजी ने मिस गवर्नमेंट के चार्जेस लगा दिए और मिस गवर्नमेंट के चार्जेस के बाद कि आप अपना शासन अच्छे, अच्छे तरीके से रन नहीं कर रहे हो, जनता खुश नहीं है, हिंसा हो रही है, है ना, तो उसके आधार पे यहाँ पर एनेक्स कर लिया गया था अवध के रीजन को 1856 में। तो 1856 में अवध के रीजन को इसलिए कब्जा कर लिया गया ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा। इससे जनता बहुत नाखुश थी कि अवध तो आपका हमेशा तो हितैषी रहा है, अवध ने तो आपकी हमेशा मदद की है, तो भी आप लोगों ने अवध के रीज़न को भी एनेक्स कर लिया और बाद में अवध भी जो है 1857 के रिवॉल्ट में हिस्सा लेगा। क्लियर है। और डलहौजी ने क्या किया, तो डलहौजी ने हमारे देश में पहली पैसेंजर ट्रेन को रन कराया। ठीक है, सिक्सटीन ऑफ अप्रैल, ये डेट आपको याद रखनी है, 1853, 1853 की घटना है ये। 16 अप्रैल 1853 को एक ट्रेन रन कराई गई जिसमें फाइव, फोर हंड्रेड गेस्ट थे, मतलब 400 पैसेंजर थे। और ये जो पहली ट्रेन थी ये बॉम्बे से थाने के बीच में चली, बॉम्बे से थाने के बीच में चली, लगभग 75 मिनट की ये जर्नी थी। 34 किलोमीटर के डिस्टेंस को इसने कवर किया। इसमें 3 स्टीम लोकोमोटिव थे, 3 स्टीम यहाँ पे क्या थे, लोकोमोटिव थे, सिंध, सुल्तान और साहिब। तो सिंध, सुल्तान और साहिब क्या है, तो ये जो हमारी पहली ट्रेन चल रही थी ना, उसके स्टीम लोकोमोटिव का नाम है। तो पहली ट्रेन की शुरुआत भी किसने कराई थी, डलहौजी ने कराई थी। नेक्स्ट बात करते हैं टेलीग्राफ सर्विसेज की शुरुआत 1854 में हुई, ठीक है ना। 800 माइल की, 800 माइल की पहली टेली, टेलीग्राफ लाइन जो है वो कैलकाटा से आगरा के बीच में बिछाई गई थी और इसको मार्च अठारह सौ चौवन में ओपन किया गया था। मार्च अठारह सौ चौवन में इसको ओपन किया गया था और उसके 2 साल बाद आप देखेंगे लगभग 4000 माइल का ये ऑपरेशन कवर करने लगी बॉम्बे एंड मद्रास के रीजन में। ठीक है, इतनी चीज़ें। और फिर बाद में आगे जाके इस टेलीग्राफ स-, सुविधा ने 1857 के रिवॉल्ट में अंग्रेज़ों की बहुत मदद की थी। और टेलीग्राफ कम्युनिकेशन जो है वो इंडिया और इंग्लैंड के बीच में भी पर्शियन गल्फ लाइन के ज़रिए 1865 में शुरू किया गया था। तो हमारे देश में रेलवे लाइन के अलावा टेलीग्राफ लाइन भी बिछाने का काम किसने किया था, डलहौजी ने किया था। हमारे देश में ऑलरेडी पोस्ट ऑफिस की सुविधा थी, पोस्टल सर्विसेज थी, लेकिन पोस्टल सर्विसेज पे क्या चल रहा था हमारे देश में, पोस्टल सर्विसेज में अलग-अलग एरिया के लिए अलग-अलग चार्जेस थे, डिस्टेंस के हिसाब से चार्जेस क्या थे, बहुत अलग-अलग थे। इसके अलावा कितने दिनों में आपका पोस्ट आप तक पहुंच रहा है, पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा है, इसकी भी कोई गारंटी नहीं होती थी। आपका जो लेटर है उसमें कोई गोपनीय इन्फॉर्मेशन है, कोई सीक्रेट इन्फॉर्मेशन है, वो सीक्रेट रहेगी या नहीं, कोई खोल के पढ़ लिया, ऐसा मतलब कुछ भी प्रॉपर यहाँ पे कार्यक्रम नहीं था। तो हमारे देश में एक प्रॉपर तरीके से जो पोस्टल सर्विसेज की शुरुआत की है, है ना, वो किसने की है, डलहौजी ने की है। इन्होंने पोस्टल स्टैम्प की शुरुआत की। तो यहाँ पे आपको लेटर भेजने के लिए लगभग 2 पैसे का एक स्टैम्प लगता था, उसको लगाना होता था अपने लेटर को भेजने के लिए। तो पोस्टल स्टैम्प की शुरुआत जो है वो डलहौजी ने अपने समय में की थी। क्लियर इतनी चीज़ें। अगली बात करते हैं, इसने क्या किया था, इसने जो शिमला था, शिमला को समर कैपिटल बना लिया था आपका ब्रिटिश एम्पायर का, और आपका आर्मी का हेडक्वार्टर, आर्मी का हेडक्वार्टर भी आपने कहाँ शिफ्ट कर दिया था, शिमला में शिफ्ट कर दिया था। आर्टिलरी हेडक्वार्टर था आपका, आर्टिलरी हेडक्वार्टर को इन्होंने शिफ्ट कर दिया था कैलकाटा से मेरठ। तो ये बात भी आपको थोड़ा सा याद रखनी है, ठीक है। अब डलहौजी ने पंजाब के एरिया को एनेक्स किया है ना, और नेपाल के साथ तो पहले ही बैटल हो चुकी थी, संधियां हो चुकी थी। तो गोरखा रेजिमेंट जो होती है ना, और एक तो सिख की अलग से एक रेजिमेंट बनाई थी और एक गोरखा रेजिमेंट बनाई थी। तो इन दो रेजिमेंट की शुरुआत यहाँ पे डलहौजी ने की थी और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पे, इसलिए इन रेजिमेंट पे कोई भी असर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो गोरखा रेजिमेंट की शुरुआत इसने करी थी। अब अगली बात इसने क्या की, अगली बात हम समझते हैं हुआ क्या था। लगातार ब्रिटिश इंडिया का जो एरिया था, ब्रिटिश इंडिया का जो एरिया था, ब्रिटिशर्स का जो एरिया था वो एक्सपांड होता जा रहा था, लगातार बढ़ता जा रहा था। अब एरिया बढ़ेगा तो ऑब्वियस सी बात है इसमें एडमिनिस्ट्रेशन करने में भी थोड़ी प्रॉब्लम होगी। तो उस समय क्या था, एक बंगाल प्रेसिडेंसी थी, बॉम्बे प्रेसिडेंसी थी और मद्रास प्रेसिडेंसी थी। तो मद्रास प्रेसिडेंसी का अपना governor है, ठीक है, आपका यहाँ पे बंगाल प्रेसिडेंसी, बॉम्बे प्रेसिडेंसी का अपना governor है, ठीक है। और बंगाल प्रेसिडेंसी का क्या होता था, यहाँ पे बंगाल प्रेसिडेंसी का कोई अपना governor नहीं था, इन तीनों प्रेसिडेंसी के ऊपर एक था Governor General of India. तो governor general of India Dalhousie हैं, ठीक है। मतलब ये तो वही बात हो गई कि हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है, अब प्राइम मिनिस्टर को पूरा एरिया देखना है, तो इसलिए प्राइम मिनिस्टर क्या करते हैं, हर एक राज्य में एक मुख्यमंत्री को नियुक्त कर देते हैं, सीएम की अपॉइंटमेंट होती है जिससे आसानी से रेगुलेशन किया जा सके। तो वैसे यहाँ पे बॉम्बे के लिए तो governor था, मद्रास के लिए भी governor था, लेकिन बंगाल का जो governor था वही तो Governor General of India था। तो बंगाल के एरिया में प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन हो नहीं पा रहा था, इसलिए इन्होंने सोचा कि हम यहाँ पे एक लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल अपॉइंट करें। तो बंगाल में एक नए लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल की शुरुआत डलहौजी ने की थी। तो बॉम्बे का governor होगा, मद्रास का भी होगा और फिर बंगाल का भी अपना अलग governor होगा, और इन तीनों के ऊपर जो है वो Governor General of India होगा। इस तरीके से यहाँ पे एक लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल की शुरुआत बंगाल प्रेसिडेंसी में की गई, ठीक है। इतनी चीज़ें। 1854 में Frederick J Halliday, Frederick J Halliday को first lieutenant governor general of Bengal बनाया गया था under the charter act of 1853। इसका ये मतलब हुआ कि जो चार्टर एक्ट 1853 था वो भी डलहौजी के समय पास हुआ था, ठीक है ना। आप सभी को पता है कि पहला चार्टर एक्ट कब आया था, तो पहला चार्टर एक्ट 1793 में आएगा। अब बहुत से बच्चे बोलेंगे नहीं मैम, नहीं मैम 1773 में आया था। बेटा जो 1773 में था वो आपका रेगुलेटिंग एक्ट था, वो क्या था आपका रेगुलेटिंग एक्ट था। फिर आपका जो 1784 में आता है वो क्या था आपका पिट्स इंडिया एक्ट था, राइट, पिट्स इंडिया एक्ट था। अभी हम यहाँ पे बात कर रहे हैं केवल और केवल चार्टर एक्ट के बारे में। तो चार्टर एक्ट जो थे वो 1793 से आना शुरू हुए थे और हर 20 साल में ये एक्ट आते थे, हर 20 इयर्स में ये एक्ट आते थे। 1813 में ये एक्ट आया था, फिर आपको 1833 का एक्ट याद होगा और अब ये है 1853 का एक्ट। तो अठारह का जो एक्ट था उस पर हम कुछ डिस्कशन करेंगे। हर 20 साल में ये लोग, इनने जो पॉलिसी बनाई है, क्या चेंजेस हुए हैं, क्या रिफॉर्म करने की ज़रूरत है, तो हर 20 साल में अपने एक्ट बनाते थे। तो चार्टर एक्ट 1853 जो है वो डलहौजी के समय आता है, इस पर हम थोड़ी सी अभी चर्चा करेंगे। इसके अलावा डलहौजी के समय वुड्स डिस्पैच एक्ट पास हुआ था 1854 में। वुड डिस्पैच एक्ट क्या होता है उसको हम देखते हैं। <clears throat> इसे Magna Carta of English education कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? Magna Carta of English education कहा जाता है हमारे देश में वुड डिस्पैच एक्ट को। ठीक है, इसे पास किया था, इसे लेकर आए थे चार्ल्स वुड। चार्ल्स वुड कौन थे? एक ब्रिटिश पॉलिटिशियन थे। इसके अलावा ये हमारी जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स थे उसके भी एक मेंबर के रूप में काम कर रहे थे। तो इन्होंने हमारे देश में कुछ रिकमेंडेशन दिए कि किस तरीके से हम एजुकेशन सिस्टम में चेंजेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले इन्होंने कहा कि आपको हर एक प्रोविंस में, हर एक प्रांत में एक एजुकेशन डिपार्टमेंट सेटअप करना चाहिए। इन्होंने ही फरमाइश की थी, इन्होंने ही रिकमेंडेशन किया था एजुकेशन डिपार्टमेंट का बनाने के लिए। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने कहा जैसे कि लंदन यूनिवर्सिटी है, लंदन यूनिवर्सिटी के सिमिलर ही बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास में यूनिवर्सिटी सेटअप की जानी चाहिए। तो बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास में यूनिवर्सिटी को सेटअप किया गया। इसके अलावा कहा गया कि हर एक ज़िले में, एवरी डिस्ट्रिक्ट में जो है एक गवर्नमेंट स्कूल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? एक गवर्नमेंट स्कूल होना चाहिए। इन्होंने वीमेंस एजुकेशन को बढ़ावा दिया। इन्होंने कहा कि कोई व्यक्ति कोई व्यक्ति अगर अपना खुद का स्कूल रन कर रहा है कोई, तो उसको प्राइवेट स्कूल को क्या दिया जाए? ग्रांट दिया जाए, है ना। प्राइवेट स्कूल को क्या दिया जाए? ग्रांट दिया जाए। इसके अलावा आपकी हाई स्कूल या प्राइमरी एजुकेशन जो होगी वो आपकी मदर टंग में होगी और आपकी हायर एजुकेशन जो होगी वो इंग्लिश एजुकेशन आपको प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है, फिर वुड डिस्पैच एक्ट को इसलिए हमने क्या कहा है? Magna Carta of English education India कहा है। बाद में आप देखेंगे 1882 में पंजाब यूनिवर्सिटी और 1887 में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का फॉर्मेशन भी हुआ था इसी एक्ट के अंतर्गत। क्लियर इतनी चीज़ें? तो ये सारी घटनाएं किसकी थी? वुड डिस्पैच एक्ट की थी। अब अंत में बात करते हैं चार्टर एक्ट से और क्या क्या चीज़ें हुई। तो चार्टर एक्ट से पहले तो मैंने आपको बताया कि चार्टर एक्ट जो था 1853 का, ये कंपनी का लास्ट चार्टर एक्ट था। क्यों था? क्योंकि इसके कुछ समय बाद 1857 का रिवॉल्ट हो जाएगा और उसके बाद आपको जो भी एक्ट्स देखने को मिलेंगे वो भारत शासन के अंदर आपको देखने को मिलेंगे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो ये अंतिम चार्टर एक्ट था जो कि 1853 में आया था। कंपनी हर 20 साल में इन एक्ट को पास करती थी, जैसे कि 1793 में किया, 1813 में, 1833 और अब 1853 में इसको पास किया गया। और इस समय governor कौन था? तो मैंने बता दिया है कि डलहौजी था। तो पहली चीज़ तो क्या हुई, यहाँ पे तीन प्रेसिडेंसी थी, तो बंगा आपका मद्रास का अपना governor है, बॉम्बे का अपना governor है और आपका जो बंगाल है उसमें भी एक लेफ्टिनेंट governor अपॉइंट कर दिया, और इन तीनों के ऊपर कौन है, Governor General of India है। ये चीज़ तो मैंने आपको पहले बता ही दी है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और नई चीज़ क्या हुई वो हम देख लेते हैं। <laughs> तो यहाँ पर अभी तक क्या होता था, जो कि आपके एग्जीक्यूटिव बोर्ड है या एग्जीक्यूटिव काउंसिल है, है ना, वही क्या कर रही थी, वो एग्जीक्यूशन का काम भी कर रही थी और आपके विधायिका मतलब लेजिस्लेटर की तरह भी काम कर रही थी। मतलब आपकी जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है वही कानून बना रही है, वही कानून को एग्जीक्यूट कर रही है, मतलब लेजिस्लेटर और एग्जीक्यूटिव अलग-अलग नहीं थे। तो यहाँ पे पहली बार जो लेजिस्लेटिव जनरल काउंसिल है और एग्जीक्यूटिव फंक्शन है दोनों को सेपरेट करने का काम किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे पहली बार यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एग्जीक्यूटिव पावर और लेजिस्लेटिव पावर को या काउंसिल को सेपरेट करने का काम किया गया था। यहाँ पे जो लेजिस्लेटिव जनरल काउंसिल थी, मतलब आपकी जो विधायिका थी जो कि कानून बनाएगी, उसमें छः मेंबर्स की एक काउंसिल बनाई जाएगी और ये छः मेंबर की काउंसिल ही है जो है वो कानून बनाने का काम करेगी। इस छः मेंबर में कौन-कौन होंगे, तो आपके एक तो chief justice of Calcutta high court होंगे, फिर कैलकाटा हाई COURT के आपके एक जज होंगे। इस तरीके से छः मेंबर की एक कमेटी होगी और ये लोग आपकी क्या करेंगे, कानून व्यवस्था को मेंटेन करने का काम करेंगे। और ये लोग ही विधि बनाएंगे, ये लोग ही कानून बनाएंगे, जिसे मिनी पार्लियामेंट भी नाम दिया जाता था। जो आपका लेजिस्लेटिव काउंसिल है इसको मिनी पार्लियामेंट भी नाम दिया गया। इतनी चीज़ें क्लियर है। इसके अलावा यहाँ पर जो आपका लॉ मेंबर था, जो आपका विधि अधिकारी था, याद आया पहला लॉ मेंबर या पहला विधि आपका कौन बना था, तो आपका लॉर्ड मैकाले बना था, याद आया है ना। तो जो आपका लॉ मेंबर था वो काउंसिल का तो मेंबर हुआ करता था, लेकिन उसके पास वोटिंग राइट्स नहीं थे। लेकिन ये जो चार्टर एक्ट 1853 का आता है ना, उसमें आपके लॉ जो मेंबर होता है उसको एक परमानेंट मेंबर मान लिया जाता है काउंसिल का, और उसको वोटिंग राइट्स भी दे दिए जाते हैं। और फिर मैकाले ने ही तो 1854 में अपना कानून व्यवस्था, मतलब अपना जो विधि या ड्राफ्ट था वो तैयार किया, वो दिया। उसके बाद ही ओपन सिविल सर्विसेज की शुरुआत हमारे देश में हुई, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे जो COURT ऑफ डायरेक्टर थे, COURT ऑफ डायरेक्टर पहले 24 थे, अब इनकी संख्या को घटाकर 18 कर दिया गया, 18 कर दिया गया, और कहा गया कि इनमें से भी जो 6 व्यक्ति होंगे वो क्राउन के द्वारा नॉमिनेट किए जाएंगे। क्राउन के द्वारा क्या किए जाएंगे, नॉमिनेट किए जाएंगे। तो धीरे धीरे कंपनी की बढ़ती हुई पावर को रेगुलेट करने के लिए यहाँ पे आप देखेंगे क्राउन या ब्रिटिश पार्लियामेंट का जो इन्फ्लुएंस है, ब्रिटिश पार्लियामेंट की जो पावर है वो एक्सपांड हो रही है, वो बढ़ रही है, और ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर को ये लोग कम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो COURT ऑफ डायरेक्टर जो थे उनकी संख्या 24 थी, उसको घटाकर 18 कर दी गई और कहा गया कि इनमें से भी 6 मेंबर जो होंगे वो नॉमिनेट किए जाएंगे ब्रिटिश क्राउन के द्वारा। तो इस तरीके से चार्टर एक्ट भी पास हुआ था। तो ये सारी घटनाएं डलहौजी के समय की थी। एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं, जो बातें आपको बिल्कुल भूलने का नहीं है।
Anglo Sikh war second number का इनके समय हुआ। इन्होंने लोअर बर्मा को एनेक्स किया, मतलब आपका सेकेंड एंग्लो बर्मीज वॉर हुआ। फिर डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स मतलब हड़प की नीति को ये लेकर आए। वुड डिस्पैच एक्ट 1854 इन्होंने पास करवाया, इनके समय पास हुआ, जिसे Magna Carta of education, English education in India कहा जाता है। पहली रेलवे लाइन की शुरुआत बॉम्बे से थाने के बीच में 1853 में इसने करवाई थी। फिर इसने इसके अलावा क्या किया था, आपके टेलीग्राम सुविधा, जो टेलीग्राम सुविधा है उसकी शुरुआत की थी, पोस्टल स्टैम्प की शुरुआत की थी, विडो रीमैरिज एक्ट 1856 में पास किया था और पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट की शुरुआत भी इसके द्वारा की गई थी। तो ये सारे कुछ काम हैं जो कि डलहौजी ने करवाए थे हमारे देश में। यही रीज़न है कि इसे जो है वो मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया कहा जाता है, मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछते हैं। तो ये कुछ बातें आपको दिमाग में याद रखनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप सारी बातें समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट वीडियो में हम अगले Governor General of India के बारे में डिस्कशन करेंगे और उनके समय पे क्या घटनाएं हुई उन्हें हम वहाँ पर देखेंगे। बस आपको करना कुछ नहीं, अभी तक जितने भी governor हमने पढ़ा दिए हैं तो उनके उन पे बेस्ड जो भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हैं, एमसीक्यू आए हैं, आपके पास जो भी बुकलेट है आप उनसे उस एमसीक्यू को लगा लीजिए, जिससे इन टॉपिक पे आपकी पकड़ और भी ज़्यादा मजबूत हो जाए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ नए Governor General of India के साथ। तब तक अपना ध्यान रखेंगे। Take care and bye bye.